चेंजेस कुछ नहीं करने, जैसे आप करते आए हैं। आप बैठे हुए थे, एकदम व्हाट्सएप का पॉपअप आया, आपने देखा ऑफिस कब जाते हैं, लंच कब करते हैं, टी ब्रेक कब करते हैं, ऑफिस में फर्स्ट प्रायोरिटी मेरा काम क्या होगा। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का क्यू एंड ए सीरीज़ में मैं बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। आप बहुत सारे सवाल पूछते हैं और हम आपके सवालों को सिलेक्ट करके आने वाले Videos में उसका जवाब देते हैं। बहुत सारे लोगों ने क्यू एंड ए सीरीज़ में एक सवाल पूछा कि सर आप ये बताएं कि आप एक बिजनेस ओनर हैं, आप एक इंडस्ट्री को रन करते हैं, आप एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, आप कैसे ये सारा टाइम मैनेज करते हैं और किस तरह से अपने बिजनेस के टाइम को इस तरह से डिज़ाइन करते हैं कि आप एक्सपेंशन भी करते हैं और ग्रोथ की ओर भी जाते हैं। तो आइए इसी विषय पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं धन्यवाद करता हूं मेरे वैल्यूएबल व्यूवर्स का और सब्सक्राइबर का कि आप बहुमूल्य सवाल, आपके मन के प्रश्न हमसे पूछ रहे हैं। तो बात करते हैं how to manage time at work. आप अपने काम पर अपने समय को कैसे मैनेज करें, चाहे आप बिजनेस में हों, चाहे आप प्रोफेशन में हों, चाहे आप जॉब में हों, आपको अपने समय को कैसे मैनेज करना है ये सीखना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहला काम, figure out how you are currently spending your time. अभी आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको ये देखना है कि अगले तीन दिन में आप अपने समय का यूटिलाइजेशन कैसे करते हैं, आप कौन सा काम कैसे करते हैं, आप ऑफिस कब जाते हैं, लंच कब करते हैं, टी ब्रेक कब करते हैं, उसके बीच में पूरा वर्क शेड्यूल आपका क्या होता है, कैसे प्रायोरिटाइज करते हैं, कैसे डिटेलिंग करते हैं, कैसे काम करते हैं। चेंजेस कुछ नहीं करने, जैसे आप करते आए हैं केवल उसको एक फिगर आउट करना है और एक लॉग, एक शेड्यूल बनाना है कि मैंने ऐसे ऐसे काम किया है और ये मेरा एक पैटर्न है काम करने का। उसके बाद उसको स्टडी करना है। उसके बाद create a daily schedule and stick with it. आप सबसे पहले अपना एक डेली शेड्यूल बनाएं कि रोज़ाना मुझे कौन-कौन से काम करने हैं, मेरा डे शेड्यूल पूरा क्या रहेगा, मैं ऑफिस पहुंचने का समय क्या होगा, ऑफिस में फर्स्ट प्रायोरिटी मेरा काम क्या होगा, इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। आप जो शेड्यूल बनाएंगे ना, उसमें आपको क्या करना है, उस शेड्यूल में प्रायोरिटाइज करना है डिफरेंट डिफरेंट टास्क को। आप वाइजली सारे प्रायोरिटाइजेशन करें, जिस प्रायोरिटाइजेशन में सबसे पहली जो चीज़ आने वाली है वो क्या है, आप एक लिस्ट को चार भागों में डिवाइड कर लें, वन, टू, थ्री एंड फोर। और आपने जो पिछले तीन दिन के अंदर शेड्यूल नोट किया था ना कि इसमें कौन सा काम कैसे करते हैं, किसके शेड्यूल में करते हैं, अब उसको आप वाइजली प्रायोरिटाइज करें। Number one, important and urgent. सबसे पहले एक लिस्ट बनाएं कि कौन-कौन से ऐसे काम हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और अर्जेंट भी हैं, कि मतलब आपको तुरंत वो काम कर देना चाहिए, ये नोट करें। उसके बाद इंपॉर्टेंट बट not urgent, बहुत सारे ऐसे काम हैं जो अनिवार्य हैं लेकिन बिल्कुल ऐसे नहीं कि अभी के भी उनको कामों को आपको करना है, तो उसकी एक अलग से लिस्ट बनाएं। साथ में अर्जेंट बट not important, बहुत सारे काम ऐसे होंगे जो बिल्कुल अनिवार्य हैं अर्जेंट हैं लेकिन वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, फाइन। उसके बाद में not urgent and not important, ये भी देखना है कि आपके कौन से ऐसे काम हैं जो ना तो अर्जेंट है और ना ही इंपॉर्टेंट है। आइए एक बात मैं आपको बताऊँ, जैसे सोशल मीडिया पर आपको किसी पोस्ट को देखना, तो ना तो वो इंपॉर्टेंट है और ना ही वो अर्जेंट है। उस पोस्ट पर रिप्लाई देना, ये ना तो इंपॉर्टेंट है ना ही अर्जेंट है। आपको ये देखना है कि कौन-कौन से काम बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मेल पर हम लोग क्या करते हैं कि हमारा जो मेल आया है ना, मेल को तुरंत एक्सेस करते हैं। अगर आपका कोई शेड्यूल्ड मेल है कि आपको पता है कि इस पर्सन से मेरी बात हुई है मीटिंग से रिलेटेड और ये एक मुझे प्रपोजल मेल करने वाला है, तो वो क्या है, इंपॉर्टेंट भी है, अर्जेंट भी है। हो सकता है वो मेल आपके पास लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसने कहा है कि विद इन थ्री डेज आप मुझे इसका रिप्लाई दें, तो इंपॉर्टेंट तो है पर अर्जेंट नहीं है। ये आपको देखना है कि आप कैसे वन टू थ्री फोर इन चार लिस्ट में अपने सारे काम को डिवाइड करते हैं और उसके बाद उस पर बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ग्रुप सिमिलर टास्क टुगेदर। हम लोग क्या करते हैं कि एक ही जैसे काम को करने के लिए ना अलग-अलग समय का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अभी एक मेल का रिप्लाई करना है, अभी किसी को कॉल करना है, अभी एक बिल इशू करना है, या एक प्रपोजल डिज़ाइन करना है, या लेटर ड्राफ्ट करना है, या किसी को मेल भेजना है, या किसी की कॉल, आउटगोइंग कॉल हमें करनी है। अब हमें करना क्या है, हम जो सिमिलर ग्रुप ऑफ टास्क है ना उसको एक बार में करें। जैसे जितने लोगों को कॉल करनी है एक साथ सभी को कॉल करें बैठ के, तो आपका जो समय का डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत बेहतर होने वाला है। अब जैसे मुझे मेल करनी है तो बार-बार मेल आईडी को एक्सेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक साथ बैठकर दो, चार, छः, आठ, दस, बीस जितनी भी मेल है वो एक साथ भेजें। इसका मतलब एक ही ग्रुप के जितने भी टास्क हैं जो एक जैसे हैं उनको एक ही बार में निपटाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप ऐसा करते हैं ना तो आपका बहुत अधिक बहुमूल्य समय बच जाता है। जैसे कॉलिंग करना, मान लीजिए आपको लगता होगा कि कॉल में आपके फ़ोन का जो पैटर्न लॉक है वो ही खोलना है, लेकिन अभी आप एक कॉल करते हैं, फिर कुछ और काम करते हैं, फिर कॉल करते हैं, तो दोबारा आपको पैटर्न लॉक खोलना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कॉलिंग रेंडमली लगातार करते हैं तो बहुत सारा समय आपका बच जाता है। ठीक उस तरह से अवॉइड मल्टीटास्क। हम में से ना बहुत सारे लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं और इंडिया जैसे देश में तो खासकर लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं, मतलब एक ही आदमी बहुत सारे टैलेंट जानता है, बहुत सारे काम जानता है। और जब वो बहुत सारे काम जानता है ना तो वो ये सोचता है कि मैं मल्टीटास्किंग भी बन सकता हूँ। ध्यान रखिए, आप मल्टी टैलेंटेड तो हो सकते हैं पर मल्टीटास्किंग नहीं हो सकते। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी से कॉल पर बात करने में एक्सपर्ट हैं, आप मेल भेजने में एक्सपर्ट हैं, आप प्रपोजल बनाने में एक्सपर्ट हैं, आप बिल इशू करने में एक्सपर्ट हैं, इसका मतलब आप मल्टी टैलेंटेड हैं। लेकिन क्या आप ये सारा काम एक साथ कर सकते हैं? मतलब एक हाथ से तो बिल बना रहे हैं, एक हाथ से कॉल कर रहे हैं और एक हाथ से मेल भेज रहे हैं, क्या ऐसा संभव है? नहीं ना। इसका मतलब आपको अवॉइड करना है मल्टीटास्किंग। आप मल्टीटास्किंग ना करें, एक समय पर एक जैसा काम लगातार करें ताकि आपके पास अतिरिक्त समय जो होगा उसको दूसरे तरीके से आप यूटिलाइज कर सकें। Next, assign time limit to the task. Her task को ना एक टाइम लिमिट दें। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी टेलीफोनिक कम्युनिकेशन कर रहे हैं, आप अपने बिजनेस के बारे में बता रहे हैं, अपने प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हैं, अपनी सर्विसेज के बारे में बता रहे हैं, तो उसकी एक लिमिटेशन होनी चाहिए, मीटिंग की एक लिमिटेशन होनी चाहिए। बहुत से लोग क्या होते हैं, मीटिंग के लिए बैठते हैं, पंद्रह मिनट का समय बोलते हैं, तीस मिनट, चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट, पचास मिनट, एक डेढ़ घंटा हो जाता है। तो ये क्या है? Wastage of resources, wastage of time, wastage of energy, unutilization of capability. इसलिए ज़रूरत क्या है, आप किसी भी चीज़ को टाइम से असाइन करें कि भाई इस काम में मुझे इतनी देर लगने वाली है, मैं एक क्लाइंट से एक से डेढ़ मिनट में पूरी प्रपोजल, पूरा डिस्कशन, पूरा कंप्लीशन कर लूँगा। अगर मेरी बीस मिनट की मीटिंग है उसको बीस मिनट में ही वाइंड अप करूँगा। अगर मुझे किसी प्रपोजल को तैयार करने में बीस मिनट लगने तो बीस मिनट में ही तैयार करूँगा। कोशिश करूँगा जल्दी हो जाए, टाइम खींचेगा नहीं, और एक साथ दो तीन काम कभी नहीं करूँगा। इससे क्या होगा, इससे आपकी जो वर्क एफिशिएंसी है ना वो बढ़ेगी। आप कॉन्सेंट्रेट करके एक ही तरह का काम एक समय पर कर पाएंगे, जिससे आपको बहुत आसानी से चीज़ों को आप मैनेज कर पाएंगे। उसके बाद बिल्ट इन बफर। अभी बफर टाइम क्या होता है, कई बार क्या होता है कि हमारे पास कोई ऐसी अर्जेंसी होती है या कोई ऐसी इमरजेंसी होती है या ऐसे इंपॉर्टेंट टास्क होते हैं और अचानक आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप जॉब करते हैं और बॉस आया कि ये वाली प्रेजेंटेशन अभी के अभी भेज दो, तो आपके डे शेड्यूल में, आपके टाइम शेड्यूल में एक बफर टाइम होना चाहिए कि मेरे पास इतना समय एक्स्ट्रा है जिसमें मैं फ्लेक्सिबिलिटी के आधार पर चीज़ों को आपस में चेंज कर सकता हूँ। बहुत सारे इंटेलिजेंट लोग मीटिंग्स में भी बफर टाइम रखते हैं। जैसे एक मीटिंग के आने और दूसरी मीटिंग के शुरू होने के बीच में वो इतना समय रखते हैं कि उनका समय वेस्ट ना हो। The people are waiting outside the cabin, वो दस मिनट पहले का उसको समय देंगे ताकि यदि दस मिनट का प्लस माइनस होता है तो व्यक्ति सही समय से पहुंच जाए। और इन केस वो व्यक्ति लेट पहुंचता है तो कई बार जो वेल प्रोफेशनल लोग हैं वो उस मीटिंग को अवॉइड कर देते हैं। इसीलिए अपने टाइम में बफर टाइम ज़रूर क्रिएट करें जहां पर आप अर्जेंसी के अकॉर्डिंग, इंपॉर्टेंस के अकॉर्डिंग आप चीज़ों को फ्लेक्सिबल तरीके से मूव कर सकें। उसके बाद लर्न टू से नो। एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि कई बार हमारे साथ हमारे कॉलीग्स या हमारे सर्कल के लोग या हमारे फ्रेंड सर्कल के लोग, हमारे बिजनेस रिलेशन के लोग अचानक आपको कोई बात बोलते हैं और आप उनको मना नहीं कर पाते। सपोज आपका एक बेस्ट फ्रेंड आता है, कहता है यार चलो एक ज़रा मार्केट में चलना है और कुछ टी शर्ट्स लेके आनी है, and you can't say no because he is your best friend, है ना। तो अब करना क्या है, आर्ट ऑफ सेइंग नो। आप क्या ऐसा कहें कि आप मना भी कर दे और सामने वाले व्यक्ति को बुरा भी ना लगे। ये कला जो व्यक्ति सीख जाता है ना, वो आसानी से अपने समय को अपने हाथ में रखता है, अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपने समय को खर्च करता है। और इसके लिए तो एक स्पेशल video मैंने दिया हुआ है, हाँ, लर्न टू से नो, कैसे किसी काम के लिए मना करें ताकि सामने वाला व्यक्ति बुरा भी ना माने। आप उस video को ज़रूर देखें, समझें, सीखें और अपने रिलेशन को बेहतर रखते हुए लोगों को मना भी कर दें और अपने समय की जो चाबी है वो अपने हाथ में रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। गेट ऑर्गेनाइज्ड।
अपने पूरे के पूरे काम को ना वेल ऑर्गेनाइज तरीके से करें। पावर ऑफ डेलीगेशन को समझें। जो काम आपके बिना कोई और नहीं कर सकता वो आप ही को करना है, लेकिन जो काम आप डेलीगेट कर सकते हैं, जिसको करने की अथॉरिटी किसी और को दे सकते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और को दे सकते हैं, उस काम को डेलीगेट करें। इसका मतलब अपने काम को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करें। First priority, second priority, third priority, delegation with authority and power. आप कैसे अपने काम को दूसरे व्यक्ति को दे सकते हैं और आसानी से अपने समय को बचा सकते हैं। दुनिया में सफलतम लोग ना पावर ऑफ डेलीगेशन का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। वो दूसरे लोगों को काम करने की authority, system, method, power and liberty देते हैं ताकि वो आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपके लिए काम कर सके। Next, eliminate distraction. आज के टाइम पर ना इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के इस युग में हर व्यक्ति ग्लोबल तरीके से इंटरनेट के माध्यम से लोगों से जुड़ा हुआ है। ऐसे में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन आपके सामने आते हैं। आप बैठे हुए थे, एकदम व्हाट्सएप का पॉपअप आया, आपने देखा अच्छा वो फ्रेंड का व्हाट्सएप आया, शाम को पार्टी में जाना है, आप उसको रिप्लाई कर रहे हैं या उसका मैसेज पढ़ रहे हैं। किसी ने आपको कोई एंटरटेनमेंट वीडियो भेज दिया, किसी ने आपको कोई जोक भेज दिया, आप उसमें एंगेज हो रहे हैं। आपके मेल के पॉपअप ऑन है, बहुत सारे ऑफर्स आते हैं, बहुत सारी स्कीम्स आती हैं, बहुत सारे स्पैम मेल्स आते हैं, आप उनको देखने में समय व्यर्थ कर रहे हैं। तो आपका ईमेल का जो नोटिफिकेशन है उसको ऑफ करें, सोशल मेल जो आपके पास आती है उसको ऑफ करें, आपके व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन ऑफ करें, क्योंकि अगर बार बार आप व्हाट्सएप पर कंसंट्रेट करेंगे तो आप एग्जैक्ट जो कर सकते हैं या जो करना चाहते हैं उससे डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे। इसीलिए ज़रूरत है डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करना, और डिस्ट्रैक्शंस में सारी चीज़ें शामिल हैं, जैसे कॉल्स, जैसे मेल्स, जैसे WhatsApp, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram और बहुत सी ऐसी चीज़ें कि ऑफिस में छोटी छोटी चीज़ों के लिए लोग आपसे कांटेक्ट करते हैं, आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं कि सर वो मैंने प्रपोजल भेज दिया है, फिर दो बजे फिर किसी ने प्रपोजल भेज दिया है, तो उसको बोलो कि आप कलेक्टिव तरीके से शाम को पाँच बजे मुझे बताएं कि किस किस के साथ क्या क्या डीलिंग आपने की, क्या क्या प्रपोजल भेजा, क्या क्या कॉल पर बात हुई। मतलब आप अपने डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करें। जितने अच्छे तरीके से आप डिस्ट्रैक्शन को एलिमिनेट कर पाएंगे उतना ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने टाइम को मैनेज कर पाएंगे। और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि हर व्यक्ति के पास ना एक टाइम की लिमिट है। 24 घंटे का समय आपके पास है, जिसमें से 8 से 10 घंटे आपके सोने और दिनचर्या पे निकल जाते हैं, जिस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है, प्राकृतिक रूप से आपके पास कोई कंट्रोल नहीं है। बाकी बचते हैं 12 से 14 घंटे का समय, और 12 से 14 घंटे के समय में 2 से 3 घंटे का समय आपका उठना, नहाना धोना, खाना खाना, चाय पीना, नाश्ता करना, आना जाना, कुछ भी करना, ये वेस्ट हो जाता है। आपके पास जो नेट टाइम बचता है वो 10 से 12 घंटे का समय बचता है या 8 से 10 घंटे का समय बचता है। अगर आप इसमें भी डिस्ट्रैक्ट होंगे तो आप कभी भी अपने टारगेटेड गोल्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। And if you really want to achieve your goal, You should make a proper time log. आप प्रॉपर एक टाइम लॉग बनाएं, स्ट्रिक्टली उसको फॉलो करें और जो नॉर्म्स और जो तरीके मैंने आपको बताए हैं, ये सभी तरीके मैं मेरे बिजनेस में इंप्लीमेंट करता हूं, जिसकी वजह से बिजनेस शेड्यूल में और इंडस्ट्री में बिजी रहने के बाद भी मैं अपने उस बिजनेस टाइम से बहुत सारा टाइम आप लोगों के लिए निकालता हूं, ताकि आपके लिए मैं इंफॉर्मेटिव Videos बना सकूं कि मैंने अपनी लाइफ में कैसे सारी चीज़ें की आपको समझा सकूं। और यदि आप इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करते हैं तो आप भी अपने सभी सपनों को साकार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसीलिए कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव, आप जिन लोगों के वेल विशर हैं उनके साथ इस video को ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी अपने समय को ठीक तरीके से मैनेज करना सीख जाएं। और जब आप अपनी फैमिली के साथ हो ना तो फुल एंजॉय करें, अपनी फैमिली का टाइम अपनी फैमिली को दें। उस समय डिस्ट्रैक्शंस को भी आप अवॉइड करें। जैसे आप देखेंगे कि मेरे फेसबुक रील्स में बहुत सारे बिजनेस Videos आपको मिलेंगे। मेरे फैमिली के साथ, मेरे साथ जो मैं फैमिली पार्टीज़ में गया हुआ हूँ, इंटरटेनमेंट के लिए मैंने समय निकाला हुआ है, वर्कआउट के लिए समय निकाला है, जिम के लिए समय निकाला है, हर चीज़ को मैंने एक सिस्टमेटिक तरीके से मैनेज किया है। इसी तरीके से आप भी मैनेज करेंगे तो सफलता आपके कदम ज़रूर चूमेगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।